Namste dosto, the yellow kitchen में आपका swagat hai. दोस्तों, सर्दी का मौसम है, बाज़ार में बहुत ही अच्छी फ्रेश मटर हमें मिल रही है, हरी मटर। तो मैंने सोचा क्यों ना हरी मटर का chila बनाया जाए मनपसंद सब्जियों को डाल करके। दोस्तों, वीडियो अंत तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब का बटन प्रेस करके बगल का बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरा नया नया वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। जाहिर है मटर का chila हो है तो हम हमें यहाँ पे हरी मटर तो चाहिए ही। तो मैंने यहाँ पे एक कप फ्रेश हरी मटर छील करके ले लिया है दोस्तों, उसे अच्छी तरह से धो लिया है। अब मैं इस हरी मटर को मिक्सर जार में डालूंगी और इसका हमें एकदम बारीक पेस्ट तैयार करना है पीस करके दोस्तों। तो इसे पीसने के लिए मैं थोड़ा सा इसमें पानी डालूंगी, जैसे अच्छी तरह से इसका पेस्ट बनकर तैयार हो। तो लीजिए, पानी मैंने डाल दिया है। अब ढक्कन को लगाकर मैं इसे पीस करके लाती हूँ। तो लीजिए, हरी मटर पीस करके भी रेडी हो गई है। इसे हम एक मिक्सिंग बॉल में मैं इसे डाल दूँगी दोस्तों। तो लीजिए, हरी मटर पीस बहुत ही बारीक अच्छी तरह से मैंने पीस लिया है दोस्तों। अब मिक्सर जार में भी कुछ हरी मटर के पेस्ट जो हैं लगे रह गए हैं तो उसे भी धो करके मैं ले लूँगी, क्योंकि हमें वेस्ट बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो लीजिए, उसे भी मैंने धो करके इसमें डाल दिया है दोस्तों। तो इस तरह से हम जब हमारा हरी मटर पीस करके हो जाए तो इसमें अब हम ऐड करेंगे कुछ चीज़ें। जैसे मैं यहाँ पे एक कप सूजी ऐड की हूँ, तीन से चार चम्मच मैं यहाँ पे लाल टमाटर कद्दूकस करके डाल दे रही हूँ। बारीक कटा हुआ यहाँ पे मैं गाजर डाल रही हूँ। गाजर बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको नहीं पसंद है तो मत डालिए। यहाँ पे दो बारीक कटा हुआ मैंने प्याज ले लिया है, वो मिक्स कर दूँगी इसमें। तो इस तरह से कुछ सब्जियों को हमने इसमें डाल दिया। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे और बारीक दरदरा पिसा हुआ लहसुन, अदरक और मिर्ची का पेस्ट। इसमें आप मिर्ची की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं दोस्तों आप। और यहाँ पे मैंने मुट्ठी भर बारीक कटा हुआ हरी धनिया डाल दिया। अब अभी इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से जो है मिक्स करने से पहले इसमें मैं डाल दूंगी स्वाद अनुसार नमक और अभी इन चीज़ों को मैं मिला लूँगी। दोस्तों, हरी मटर का chila जो है बहुत ही अच्छा बनता है, तो आप ज़रूर इस सर्दी में सुबह के नाश्ते में झटपट बना के खा सकते हैं। तो मिक्स करने से पहले इसमें मैं थोड़ा सा पानी मिला दे रही हूँ कि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो इसकी बाइंडिंग के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चौथाई कप चावल का आटा। इसकी जगह पे आप गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं और मैदा भी डाल सकते हैं, आपकी इच्छा। तो मैं यहाँ पे एक चौथाई कप चावल का आटा डाल दे रही हूँ। अब इससे क्या होगा, अच्छी तरह से हमारे मटर में जो है बाइंडिंग आएगी और चीला बहुत ही अच्छा बनेगा। 10 मिनट के लिए मैं रख दे रही हूँ कि अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो 10 मिनट बाद हम देखेंगे हमारा जो है बैटर बहुत ही अच्छी तरह से सेट होके तैयार हो गया है दोस्तों। अब हम चलिए चीला तैयार करते हैं। चीला बनाने के लिए मैंने तवे को गैस पे चढ़ा दिया है। अब मैं उसके ऊपर थोड़ा सा ब्रश से तेल लगा दूंगी, तो इससे क्या होगा, अच्छी तरह से चीला हमारा एकदम क्रिस्पी तैयार होगा। और चीला अब कलछी से चला करके एक कलछी मैंने बैटर लिया है, उसको तवे पर मैंने डाल दिया। और अपने आ, अपने हिसाब से आपको छोटा बड़ा जितना साइज़ का चाहिए उस हिसाब से आप चीला को फैला लीजिए और इसे उलट पलट के अच्छी तरह से हमें करारा सेक लेना है। जिस तरह से हम नॉर्मल चीला बनाते हैं, बेसन का चीला, ओट्स का चीला, उसी तरह से हमें इसे सेक लेना है दोस्तों। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा तेल डाल दे रही हूँ, उससे क्या होगा कि चीला बहुत ही क्रिस्पी अब और इसका टेस्ट जो है वो बढ़ जाएगा। आप इसकी जगह पे घी, बटर जो भी आपको पसंद हो डाल सकते हैं। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो फटाफट लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबा करके और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा नया नया वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों लीजिए, मैंने चीला को अच्छी तरह से तेल लगा करके उलट पलट करके मैंने सेक लिया है और बहुत ही टेस्टी बना हुआ है, देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो इसे मैं सर्विंग प्लेट पे अब डाल दूँगी। दोस्तों इस तरह से हम जब चीला बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है और सर्दियों में तो बिस्तर से निकलने का मन ही नहीं करता, तो क्या बनाएं क्या ना करें हमेशा दिमाग में चलता रहता है। तो आप फटाफट इस तरह से चीला बना करके बच्चों को बड़ों को नाश्ते में दे सकते हैं। तो इसी तरह से हम एक एक करके सभी चीला को,
को हम बना लेंगे और नाश्ते में इसे हम ठंडी के सीज़न में खा सकते हैं। दोस्तों देखिए बहुत ही टेस्टी बना हुआ है, बहुत ही सॉफ्ट है और ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट। बहुत ही अच्छा चीला हमारा बन करके, हरे मटर का चीला बन करके रेडी हुआ है दोस्तों। तो आप भी इन सर्दियों के मौसम में हरे मटर का चीला बनाइए, खाइए, खिलाइए। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइए और बगल का बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे नए नए रेसिपी का वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके।